एक कहावत तो आपने जरूर सुनी होगी कि पैसा पैसे को खीचता है अब पैसा तो पैसे को खीचता है लेकिन हाँ हम ये भी जानते हैं कि अगर आप थोड़ा सा पैसा कहीं सही जगा में इन्वेस्ट करते हैं तो कुछ सालों बाद आपको अच्छी खासी रकम मिल सकती है ज चायद हम भूल जाते हैं कि कई और ऐसी चीज़े हैं जहां पर आप इन्वेस्ट करके अच्छा खासा पैसा कुछ सालों बाद ले सकते हैं तो आज इसी मुद्दे पर बात होगी और बहुत इंट्रस्टिंग फाक्टर ये है कि ये रिलेटिड है पोस्ट ऑफिस से जी हां पोस्ट ऑफिस से कुछ ऐसा आप पोस्ट ऑफिस में कुछ ऐसी रकम निवेश कर सकते हैं बहुत ही मेनिमम रकम जिसके बाद आपको धेर सारा फायदा जो है वो कुछ सालों के अंदर मिलने लगेगा तो वो तमाम चीज़ें आपके साथ आज मैं शेयर करूँ उसके लिए आपको वीडियो कौन तक देखना है वीडियो पसंद आए तो लाइक कीज़े शेयर का बटन दबाईए और साथी साथ सब्सक्राइब कीज़े हमारा चानल बैल आइकॉन का बटन दबाईए और बताईएगा आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में रिखके तो चल में मंथली बेसिस पर भी यानी हर महीने पैसा जमा कर सकते हैं जरूरी नहीं कि यहां मोटी रकम ही निवेश की जाए इस पर 5.8 शुने फीसदी कंपाउंडिंग तिमाही बयाज मिलता है किसान विकास पत्र अपनी निवेश की गई रकम को दोगनी करने के लिए किसान विकास पत्र शांदार स्कीम है इसमें महस सौ महीने में आपका निवेश दोगना हो जाएगा इस योजना में 6.9 फीसदी कंपाउंडिंग सालाना बयाज मिलता है यानि अगर आपने इसमें चोड़ कर 2 लाग भी निवेश कर दिये तो 100 महीने में आपके हाथ में 4 लाग रुपए होंगे इसमें आपकी डिपॉजिट को किसी करीबी को ट्रांसवर करने की भी सुविदा होती है टाइम डिपॉजिट पोस्ट ऑफिस में टाइम डिपॉजिट खाता आप सिर्फ 1000 इसमें आप 100 रुपए में भी निवेश कर सकते हैं इसमें आपको हड़ साल 1.5 लाग रुपए तक के निवेश पर टाइक्स में चुट मिलती है इस स्कीम के तहट आपको 6.8 फिसदी कंपाौंइंग शमा ही बयाज मिलता है सुकन्या सम्रिद्धी योजना बेटियों की शादी और पढ़ाई में मदद के लिए सरकार द्वारा शुरू की गए छोटी बचत योशना सुकन्या समरिद्धी योशना का फायदा कई लोग उठा रही है ये पोस्ट आफिस की सबसे ज़ादा रिटर्न देने वाली स्कीम है इसमें 7.6 फीसदी की दर्से बयाज मिलता है वहीं IT कानून के सेक्शन ATC के तहट सुकन्या समरिद्धी योशना में निवेश करने पर टैक्स छूट भी मिलता है तो देखा आपने ये तमाम चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहती थी क्योंकि COVID के दौरान हम सब ने देखा है कि छोटी छोटी रकम भी अगर आप जोड़े ना तो वो बुरे समय में काम आती है तो आप बहुत ज़रूरी है कि पैसा बचाएं पैसा अच्छी जगा निवेश करें ताकि आने वाली जनरेशन्स हमारे बच्चों के लिए वो पैसा जो है किसी काम आए हमारे लिए काम आए क्योंकि वक्त का कोई पता नहीं होता तो निवेश कीजिए पैसा आपने सही झाती